नमस्ते, मेरा नाम Dr.Nishant Yagnick है। मैं हेड ऑफ न्यूरोसर्जरी हूँ Manipal Hospital Gurugram में। और आज हम आ, बात करेंगे हमारे एक patient से आ, जिनकी बीमारी जितनी मुश्किल रही है उनकी फ़ाइट उससे और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रही है। और आज ये हमारे सामने बैठे हैं। आ, इनको बस आ, थोड़े से क्वेश्चंस हम पूछेंगे कि इनके ट्रीटमेंट कैसा रहा। आ, बीमारी के बारे में मैं आपको बता दूंगा आ, थोड़ी देर में, बट पहले let's just listen from the patient कि patient की जर्नी हमारे Hospital में ट्रीटमेंट की कैसी रही।
मैं मिस्टर अशोक कुमार, सुमलता मेरी वाइफ है, इनके हस्बैंड हूँ मैं। और इन्होंने यहाँ के इनका brain का ये ऑपरेशन सर्जरी की थी इन लोगों ने। और यहाँ का स्टाफ, डॉक्टर साहब, ये इन्होंने बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट किया इनका।
तो बीमारी के बारे में थोड़ा बताता हूँ मैं आपको। सुमन जी को जो brain में नलियाँ होती हैं, खून की नसें होती हैं, उसमें उनको एक गुब्बारा सा बन गया था, उसको बोलते हैं Brain Aneurysm. Brain Aneurysm ऐसी बीमारी है कि अचानक से जब ये गुब्बारा फटता है तो brain के अंदर खून का रिसाव होता है, brain हेमरेज हो जाता है। बहुत सारे पेशेंट्स जानते नहीं हैं कि इसका ट्रीटमेंट होता है, बहुत सारे लोग आ नहीं पाते टाइम पे, और इसकी वजह से बहुत सारे पेशेंट्स जो बच सकते हैं उनको बचा नहीं पाते। थैंकफुली सुमन जी हमारे पास टाइम पे आ गई। थैंकफुली हमने इनकी एंजियोग्राफी की, Brain Aneurysm ढूंढा, उसके बाद हमने, मैंने इनकी सर्जरी की। सर्जरी में पाँच छः घंटे लग गए थे, not just aneurysm को बंद करने के लिए, जो गुब्बारे को हम बंद करने की चिमटी डालते हैं, बट ऑल्सो जो खून का रिसाव हुआ था उसको हमने कम किया है ताकि brain में प्रेशर कम रहे। बहुत टाइम तक सुमन जी होश में नहीं थी, तो उनको बहुत चीज़ें याद ही नहीं है कि क्या हुआ था उनके साथ। धीरे धीरे करके डेफिनेटली, लेकिन फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया और फैमिली सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है इन टाइप की बीमारियों में। धीरे धीरे करके वो आईसीयू से बाहर वार्ड में आई, फिर वार्ड में उनको स्टेबलाइज़ किया, धीरे धीरे करके खाना खिलाना खिलाने की कोशिश की, फिर उन्होंने खाना खाया। और उसके बाद जब घर भी भेजा था तब भी I think हमने प्रॉमिस किया था कि जब आएंगी मेरे पास वापस तो चल के आएंगी। और इनके फैमिली में शादी थी, जो वो बहुत बॉदर्ड थे कि ये शादी अटेंड कर पाएंगे, कैसी रहेंगी कैसी नहीं रहेंगे, लेकिन सारे फंक्शन अटेंड किए हैं। एंड एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स, बहुत ही मुश्किल बीमारी से बाहर निकल के फैमिली में वापस जाके वो सब चीज़ें करना जो आप उस बीमारी से पहले कर रहे थे, I think इससे बड़ा गिफ्ट और नहीं हो सकता। एंड I think मेरा सब पर्पस यही है इस चीज़ का कि लोग जाने, भाई साहब महेंद्रगढ़ के रहने वाले हैं, तो महेंद्रगढ़, नरनौल, नूह, ऐसी जगहों में ना बहुत लोगों को पता नहीं है कि इन चीज़ों के इलाज होते हैं। तो आ, कभी भी किसी भी चीज़ में ऐसा नहीं होता कि हंड्रेड परसेंट पहले से ही डिसाइडेड है। आप अगर सही टाइम पे सही इंटरवेंशन करें, सही टाइम पे सही इलाज लें, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ सकता है और इनकी कहानी कुछ ऐसी ही है। So thank you, thanks.